जैसी कृष्ण अस्तो मा सद गमया, तमसो मा जोतिर गमया, मृत्यो मा अम्रतम गमया, अर्थात मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो, अंदकार से प्रकाश की ओर ले चलो, तथा मृत्यू से अमर्ता की ओर ले चलो प्रहधा रण्यक से लिया गया यह इश्लोप मानो ब्याक्षा करता है मकर संक्रांती के इस पर्वगी देव दिवस का प्रारंब देवदान से अर्थाज इस दिन जैसे ही सूर्य अपने पुत्र शनी की राशी मकर में प्रवेश करते हैं वैसे ही शुरुवात हो जाती है चेतना, उर्जा, आरोग्य तथा सकार आत्मक्ता के नए आयाम की यू मानिये कि यह देवताओं के दिन का आरंब दिवस मकर संक्रांती, इसनान, दान, तप, जप, नियम, जीवन तथा मृत्यू को धारन करने का दिवस है इस दिन से आप जो भी नियम लेते हैं, वह साल के अंत तक आपकी तथा आपके परिवार की रक्षा कवच के समान सुरक्षा करता है इसी कारण आज के दिन से महिलाएं दान इत्यादी के कुछ नियम लेती है तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वे सभी नियम जो इस दिन से प्रारंब किये जाते हैं और अंत में उनका उद्ध्यापन किस प्रकार किया जाता है तुलसी सीचना इस नियम को यूदो विवहा की पहली संक्रांती से ही प्रारंब कर दिया जाता है तुलसी माता के बिल्ले पर स्वस्तिक तथा साथ बिंदी सुहाग की कुम-कुम से लगाई जाती हैं मासिक धर्म के साथ दिन छोड़कर अन्य दिन नियमित इसे लगावें यात्रा में जाने पर अथ्वा किसी और विशेश परिस्तिती में होने पर यह कार्मानसिक रूप से संपन किया जा सकता है अगली संक्रांती पर जब अगली संक्रांती आती है तब तुलसी मा को साड़ी शंगार का सामान चांदी का दीपक चांदी का स्वस्तिक एक सोने की तता साच चांदी की बिंदी किसी सुहागन इस्त्री अत्वा अपने से बड़ी घर की किसी भी सदस आप विवाहित है आपके सस्रॉाल के आसपास जो भी लक्षमी नारायन का अत्वा राधा कृष्ण का मंदिर है उस मंदिर में जाकर आप संक्रांती के दिन चर्णाम्रत लेकर आए भेट दक्षना उस दिन आप अवश्य चड़ाए नारियल और रुपे की आप भेट करें औ हाँ से चर्णाम्रत भर के लाएं और उसमें कुछ चावल के दाने अत्वा चने की डाल के दाने या चावल की पूर्वे रध नार के दानों जोब ऑग्वाण की पोशाग चड़ाएं जो भी आप भेट मंदिर में करना चाहें अच्छे से अच्छे आपकी सामर्त के अनुसार आप कालीन दे सकते हैं पड़दे दे सकते हैं साथी पुजारी एवं पुजारन को भी भेट अवश्र दें और मंदिर में राधा कृष्ण भगवान की या मुर्टी जो उनकी पूश्टाप आप बनवा कर आएं अगला नियम चर्ण अमरत लेना इसमें सास ससुर जेट जेठानी ननद ननदोई नाना ससुर नानी सास कोई भी पुजारी अत्वा पुजारन भ्रामण अत्वा भ्रामण आपके गुरू अत्वा गुरू पतनी जो है अन्य था आ जिनके प्रतियाप श्रद्धा रखते हैं उनका पहली संक्रांती पर आप चर्णामरत लें चर्णामरत का तरीका वही रहता है कि दाहने पैर का अंगुठा अच्छे से धो कर पोच कर एक चोड़े वर्तन में उस दाहने अंगुठी का आप इस पर्ष करवाएं और श्रद ज़ल से पूरु वहदाना ग्रहन करें अंत में अगली संक्रांती पर आप अच्छे से अच्छा अपनी सामर्त के अनुसार अच्छे से अच्छी आप भेट करें आप जिनकों भी जिस दमपत्ति को भी भेट कर रहे हैं उनमें पुरुष के लिए पहनने के वस्त्रों के सा अन्तेवस्त्र रुमाल तॉलिया मोजा चपल चांदी का दाहने पैर के अंगुठे का छल्ला सोने की यदी सामर्त है तो आप अवश्य दे पीतल तामबा कांसे इत्यादी किसी भी शुव धातू का कटोरा भी अवश्य ही भेट में दे जो इस्तरी है उनके लिए आप साड़ ब्लाउज पेटिकोट अत्वा जो भी वस्त्रवे धारन करती है वहें उसके साथ शंगार का पूरा सामान चूड़ा शॉल चपल चांदी के विचुए अवश्य दे तथा भोजन हेतू पांच वर्तन और 14 तिल्वा भी उनके लिए उसमें रखकर अवश्य दे अगला निय अंत में जो अगली संक्रांती है गाय को सुहागन इस्त्री के समान ही साड़ी श्रंगार का सामान चांदी के खुर सोने के सिंग जो की प्रतिकात्मक बनाये जाते हैं जल पिलाने हे तू बाल्टी इत्यादी कोई घहरा बरतन चारे हे तू कोई ऐसा बरतन जिसे परात इत् साल भर के लिए चारे का और पानी का भी इंतजाम आप कर गया है अगला नियम है चडिया को चुगा देना किसी मंदिर पर अथ्वा अपने घर में ही नित्य दो मुठी सब्तधान आप चडियों के निमित डालें अंत में अगली संक्रांती पर चांदी की चडिया बना कर तथ अगला नियम है मौन धारन करने का नियम मौन पर मेरा पिछला वीडियो भी है आप उसको देख सकते हैं यदि आपको विदिवत देखना तो आप वीडियो पर जाकर जाकर और आप चानल पर देख सकते हैं मोन लेनी की संपून विधी, संध्या समय 24 मिनट का मोन रखें, अंत्मे भगवान के मंदिर में जालर, घंटा या कोई भी वाद्य यंत्र का आप दान करें, एक संक्रांती पर आप मोन धारन करने का संकल्प लें, अगली संक्रांती पर आप भगवान के मंदिर में काम आने व सकते हैं इसमें कोई निश्यत नहीं होता है कि आपको अन का ही दान करना है फल का ही दान करना है जो भी आपको याद आता जाए दिन के अनुसार बार के अनुसार जो भी आपको अच्छा लगे उस प्रकार से आप दान करें इसमें अंतमे संक्रांती के दिन तांबे के लोटे इस दान का फाइडा यह है कि हमें किसी भी प्रकार सोचने की आवशक्ता है यदि किसी दिन आप भूल जाते हैं किसी दिनum जयव से निकालक रुप्य कहीं भी GGIye जियन पार्थक्म करबाएवाऑ फल खरीद कर दे सकते हैं किसी भी प्रकार आप इसका नित्य दान का संकल्प अपना पूरा कड़ सकते हैं इसी प्रकार का अगला जो दान आता है वह आता है सो सेर एक साल में संक्रांती से संक्रांती तक हमें सो वस्तुवें भिवन प्रकार की वस्तुव का दान करना होता है इसमें आप भिवन प्रकार की सबजियां फल दाले अनाज मेवे मिठाई वस्त्र और भी जो भी संसार में या आपके काम में आने वाली जो बस्तुए हैं, जो सात्यक चीजे हैं, उनका दान आप कड़ सकते हैं। संक्रांती अगली संक्रांती आने पर चावल में चांदी तथा चने की दाल में सोना रखकर किसी भी योग्य पात्र के लिए आप इसको दान करके सो सेरी का समापन कर सकते हैं। इसका फाइदा ये है कि जो भी चीजे हम काम में लेते हैं, उन सभी चीजों का दान लगवग इस दान के मात्यम से हो जाता है। इसी प्रकार जो अगला दान आता है वह आता है पांस सेर का पांस सेर का दान प्रतिक महीने की संक्रांती को दिया जाता है। इस महिने की संक्रांती को 5 किसी प्रकार की चीज आपने दान में दी अगली संक्रांती को कोई दूसरे प्रकार की चीज जैसे इस बार आपने 5 किलो गयहू या गुड दिया अगली बार आप नमक दे सकते हैं उससे अगली बार आप फल्दी दे सकते हैं इसमें जो चीज की मा वह 5 kg रहती हैं अंति की संक्रांती पर आप 5 kg को चले हो में बदलक्र मंदिर किसी पर भी कर सथ कर सकते हैं को अग्ला नियम आता है मांग भरवाना टेक महीने की संक्रांती को बाल दो किसी सुहा निस्ति से मांग भरभाय Noah उसे एक कटोरी में खिचडी तता सुहाग का सामान रख कर दें। अंतिम संक्रांती पर आप साड़ी वेश्रंगार का संपून सामान देकर इसको पून कर सकते हैं। इसी प्रकार चोटी गुत्वाना भी होता है। इसमें आप प्रतिक महिने की संक्रांती को किसी सुहागन इस्त्री से अपनी चोटी गुत्वाएं। अंतिमें उसको कांच, कंगा, वही भेट, दक्षना, साड़ी, व्लाव, सुहाग का संपूल सामान दे सकते हैं। इसी प्रकार इसी क्रम में अपने सुहाग को अटल बनाने के लिए अखंड सोभागे की कामना से महिलाय महंदी लगवाने का नियम भी लेती है। वह महंदी वर्षवर अपने हाथ पर रखी जाती है। जैसे ही महंदी मिटले लगे पुने महंदी लगवाले, फिर महंदी मिटले लगे पुने महंदी लगवाले। इसी प्रकार से वर्षवर तक महंदी इस्त्रियां और अपने हाथों में धारन करती है। अंतमे भेट, दक्षिना, वस्त रित्याती के साथ इसमें सोने की अंगूटी देने का विधान है, यदि सामठ नहीं है आप चांदी की अंगूटी भी भेट में दे सकते हैं, इस प्रकार इसकी संपूर्ता होती है, अगला नियम आता है चपल पहनाने का, चपल जो की हमारे क आध्यतमेक मार्ग में जब हम अमर्त्यू के पश्राथ हम आगे के रास्तों पर जाते हैं, तब यह हमारे काम आती है, इसमें पाधत्रान का नाम इसको दिया गया है, अठ्था पेरों की रक्षा करने वाले होती हैं, तो इस मार्ग में हमें बहुत अधिक हमें फायदा दे प्रतिक संक्रांती को आफ किसी प्रकाल से दे सकते हैं अ his के उध्यापन में मंदिर में आप चांडी की यतुर्फा लकड़ी के खड़ाओं वस्त्र और डक्षिसना सहut场 किसी ब्रहम्मन को दें किसी योग्य सबस्क्रा में जबने सबस्कारों का अगला नियम कवारी करने पूजने का सबस्क्राइब सब्सक्राइब। छोटी बालिका को जिस परकार हम कन्या पूजन में करते हैं अपने घर बुलाकर 2–12 वर्ष तक की कन्या को अपने घर बुलाकर विदिवत सकी पूजा करें उसके पैर पूजें उसको भोजन करवाएं और इसको कुछ दक्षना देकर देखरें नंतिकी संक्रांती पर आप उसको पूण पोशाम जो भी आप दे सकते हैं अच्छे से अच्छी आपनी शामर तंशार उसको हूण पोशाम भेट करें यह है कञ्ण्यापूजन की थरह होता है सालवर्शवर कन्यापूजन करने से माता आप पर प्रसंद हो अगला नियम आता है अतिती भोजन इसे सामी रोटी के नाम से भी कहा जाता है इसमें हाथ में एक व्यक्ति का भोजन लेकर घड़ से निकले जो भी योग पात्र सरप्रथम मिले और यदिव भोजन लेने के लिए तैयार हो क्योंकि यह समय ऐसा है कि इस समय कोई भोजन लेता नहीं है तो अगर कोई भोजन ना ले तो मंदिर पर आप उस भोजन को देख कर आए अंत में जब अगली संक्रांती पर भिविन्न पक्वान या तो तामे के पात्र में अत्वा पीतल के बढ़तन में सजाकर भीट दक्षिना वस्त रित्यादी सहित किसी योगिदंपत्पी को अत्वा मंदिर में दान करें इसी प्रकार होता है द्वार दिया संक्रांती के दिन से यह प्रार्म किया जाता है एक बर्ष्ट तक प्रात कि अग्ला जो नियम आता है जो की बहुत ही अच्छा लगता है जब हम इस कारे को करते हैं वह है अपने से बढ़ों को किसी योग्य दमपत्ति को सास ससुर को या किसी भी जिसके प्रति आपके मन में श्रत्ता है उनको सीडी चडाना तथा सीडी उतरवाना अपने से बड़े किसी भी योग्यस्त्री पुरुष्ट के जोड़े को नीचे से ऊपर सीडी चडाए तथा ऊपर से नीचे सीडी उतरवान इसका विधान रहता है कि इस संक्रानती पे आप अपने से बढ़ों के लिए जिनको भी आप सीडी चडाना तथा उतरवाना चाहते हैं लक्ष्मी नारायन की निमित्ति है किया जाता है इसमें प्रथम जो सीडी है उस पर आप कोई छोटी बेट रहें जैसे आप एक रुक्या रख सकते हैं कोई छोटी बेट रहें इस प्रकार बढ़ते हुए क्रम में आप भेट रखते हुए जैसे पहली सीडी पर मैं आपको सिर्फ सीडी पर आपने अन्य कोई शंगार का सामान नत्यार अंतिम सीडी पर आप उन्हें उपर यूपर ले जाकर दोनों जोड़ा है दंपति है उनको आप भली प्रकार से वस्त्र पहना या वस्त्र उनको भेट दे और उन्हें बड़ी प्रसंवर्णता पूर्वक आदर के और घटते हुए क्रम में आपको वो चीजे नीचे तक लेकर आनिया और नीचे उनको सीड़ी उतार कर और सीड़ी के निचले ही निचले इससे पर भेट दक्षना सहेत उनको से सम्मान घर में प्रवेश करवाए इस प्रकार का यह नेक लिमा लक्षमी तथा विश्णु भग रखते हैं कि दो व्यक्तियों का विस्तर जिसमें गद्दे रजाई कंबल चादर रित्यादी हो सकते हैं या तो जिनका आपने विस्तर उखाय है उनके लिए अत्वा किसी मंदिर में भी आप शयादान जैसा आप कर सकते अगला चोटा नियम है चोटी आटा निकालना अर् मावस्या है कोई और अच्छा वैतर आपको दिन नजर आता है अत्वा प्रतेक महिने की संक्रांती को उस पूरे आटे को आप किसी मंदिर में खुड़ा सा उसमें घी थुड़ा नमक सीधा सामान हम बनाते हैं उस प्रकार रखें किसी मंदिर में बेट करने अंतिम जब उस तक मंगला आरती का नियम लें भगवान के मंदिर में जाकर भगवान की कुण्डी बजावें अंत में होशाक परदा भेट दक्षना इत्यादी चलाकर इसका उत्यापन किया जाता है जो अपने से छोटों के लिए नियम लिए जाते हैं उनमें है जेव भरना तो देवर की अत्वा जेट के बच्चों की जिसमें विशेसकर लड़कों के लिए ये किया जाता है तो पहली संक्रांती पर उनके जेव में या तो मेवे डाले जाते हैं अत्वा कहते हैं कि देवर को घीवर देना तो उनके लिए घीवर से इसकी शुवात करें और अगली संक्रांती प कि बहुत महितम खुमभू घर कि महिलाओं के लिए और हमारे घर के लिए रहता है घर तो किसी नदी तालाव इस तार्थी के किनारे जयाकर वैसे तो यह किया जाता है लेकिन यह संभव तो अपने घर में ही किसी एक स्थान पर घर के भीतर अत्वा घर के बाहर थोड़ा सा गौवर रखें प्तम संक्रांति को गौवर रखें और नित्य उसको सीचे अर्था जल से ऊसे उसको इसनान करवाएं और कुमको मित्यादी से उसकी भली प्रकार अक्षत इत्यादी चड़ाकर उसकी पूजा करें और थोड़ा जल छोड़ते समय आप मन में कहें कि सीचुंगी घाट पाट और पाउंगी राजपाट कहते हैं इससे धन लक्षमी की निरंतर ब्रद्धी होती है उध्यापन में अंत में आप साड़ी ब तो इसमें एक वर्ष तक नित्य सूर्य देव की विधिवत पूजा करें यदि नित्य नहीं कर सकते तो प्रतेक संक्रांती को एक तामे के पात्र में गेहूं गुड अनार कुमकुम लाल वस्त्र दक्षना इत्यादी रखकर किसी सूर्य मंदेर अत्वा किसी योग्य प्यक संक्रांती को आप फिट करें अंत्त में अगली संक्रांती पर सौने का सूर्य बढ़न 00580 द्यामे के पात्र में दिल भीतर उसको रख़ कर और दान में दे इस्टे प्रकार ये सूरज्ञा का नियम लिय ए जाता है इसी प्रकार से महतरत्र तथा महतरानी को को भी पहनाया जाता है अब सर प्रथम अपने माएके की उसके पत्षा ससुराल के पहनाना होता है उनको भिधिवत पहन को भिट जाड़ने के लिए किसी मंदिर के आगे जाड़ती हो उस इस्थान की जो महतर और महतरानी है उनको भीट दक्षना कर उसे सालवड जड़वाएं अन्त में आप उनको संपूर्ण सामान जो मैंने पूल में बताया है वह तो दे ही साथ महीं उनको घर बुलाकर उनको विदिव बोजन करें उन बरतनों को भी उनी को भीट में दे दे सम्मान पूर्वक उनके लिए घर में बुलाकर बोजन करवाएं रास्ता जड़वाएं यह बहुत ही शो होता है मालक्षमी की प्रसनिता के लिए तथा अपने एही लोग तथा परलोग को सुधारने के लिए यह होता इसी प्रकार धोवी धोवन को भी घर बुलाकर विदीवत उनको भोजन करवाया जाता है और विविन्य प्रकार की चीजे उनको भीट में दी जाती है विशेसकर चांदी की अंगुटी धोवी एवं धोवन को देने का बिधान इसमें रहता है इस सब के अलावा कुछ बूद का गिलाज किसी को प्रते दिन पिलाना और अंत में जिस प्रकार मैंने आपको बताया किसी भी प्रकार वस्त्र भेट दक्षना इत्यादी दे कर उसका समापन करना इस प्रकार ये दान के छोटे-छोटे नियम है जो हमारे भारतिये समाज की परंपरा को जीवन तरक और हमारी आध्धात में उन्नती हो तो इस संक्रांती से इन नियम हो मैं से कोई ना कोई नियम आप अवश्य ले अवश्य कोई ना कोई नियम धारन करें और अपने जीवन पर उसके सकारात्मत प्रभाब देखें तो कैसा लगा आपको मेरा इस वीडियो अगर अच्छा ल